नमस्कार, आप देख रहे हैं TNR न्यूज़ में हूं आपके साथ में राकेश निर्मलकर। कांग्रेस पार्टी ने छत्तीसगढ़ में अपनी पहली सूची जारी कर दी है, जिसमें से 30 प्रत्याशियों का नाम है। अब दूसरी सूची का सबको बेसब्री से इंतजार है। माना जा रहा है कि 18 या 20 तारीख को कांग्रेस पार्टी अपनी दूसरी सूची जारी कर सकती है, जिसमें से कई विधायकों का टिकट इस बार फिर से कटने वाला है। वो कौन-कौन से विधायक हैं, संभावित नाम मैं आज आपको बताने वाला हूं। पहला नाम मैं आपको बता रहा हूं रामानुजगंज से Brihaspati Singh. बहुत संभावना है कि Brihaspati Singh का इस बार टिकट कटे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा विवाद में थे। पहले सरगुजा संभाग का ये एक क्षेत्र है रामानुजगंज, बलरामपुर जिला में ये आता है विधानसभा। और कुछ समय पहले Brihaspati Singh ने टी एस सिंहदेव पर गंभीर आरोप लगा दिया था, जान से मरवाने का एक गंभीर आरोप उन पर लगाया गया था टी एस सिंहदेव पर, जिसके चलते इस बार आ, माना जा रहा है कि उनका इस बार टिकट कट सकता है। दूसरा नाम है प्रतापपुर से, प्रतापपुर Prem Sai Tekam, जो कि स्कूली शिक्षा मंत्री थे, कुछ समय पहले उनको आ, उन्होंने इस्तीफा दिया। अब जाकर बात सामने आ रही है कि <coughs> इनका भी अब टिकट कटने वाला है। और यहाँ से Shakuntala Singh Porthe बीजेपी से प्रत्याशी है। देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार यहाँ से कांग्रेस पार्टी किनको उम्मीदवार घोषित करती है। Manendragarh से Vijay Jaiswal, इनका भी टिकट कटने वाला है। ये बड़ा आ, बड़ा नाम यहाँ से डॉक्टर विनय जायसवाल, पिछले बार श्याम बिहारी जायसवाल उन उनके आ, साथ लड़े थे, उ, उ, उन दोनों के बीच में टक्कर था। फिर से इस बार श्याम बिहारी जायसवाल को बीजेपी ने टिकट दिया है। देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार यहाँ पे कांग्रेस किसको प्रत्याशी घोषित करती है। Kasdol विधानसभा काफ़ी ज़्यादा चर्चित विधानसभा है Kasdol विधानसभा, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो मतदाता है पूरे छत्तीसगढ़ में Kasdol विधानसभा में ही है। Shakuntala Sahu यहाँ से अभी वर्तमान में विधायक हैं। पिछले बार Gaurisanshankar agrawal, जो कि विधानसभा अध्यक्ष थे बीजेपी शासनकाल में, उनको एक बड़े मार्जिन से हराया था, लेकिन इस बार Shakuntala Sahu का पत्ता कटने वाला है, ऐसा संकेत मिल रहा है। देखना यहाँ भी बहुत ही दिलचस्प होगा कि किनको आखिरकार टिकट कांग्रेस पार्टी थमाती है। Bilaigarh से Chandradev Rai, इनका भी इस बार टिकट कटने वाला है, क्योंकि अभी कॉल घोटाले में इनका नाम आया था, ईडी जांच कर रही थी इनके घर में जाकर, तो इसको लेकर भी चूंकि कांग्रेस पार्टी कोई किसी तरह का परेशानी मोल लेना नहीं चाहती है, जो जिन पर आरोप लगे हैं उनको इस बार टिकट न देने का, जिन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं उनको टिकट न देने का फैसला इस बार कांग्रेस पार्टी ने किया। तो Chandradev Rai का नाम यहाँ से कटने वाला है। बीजेपी ने यही दिलेश Dinesh Lal Jangde को उतारा है, कांग्रेस पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए थे, जिसका फल है कि उनको इस बार टिकट यहाँ से मिला है बीजेपी से Dinesh Lal Jangde को। वहीं अगला सीट है Takhatpur से, बिलासपुर जिले का ये सीट है, विधानसभा सीट Takhatpur, जहाँ Rashmi Singh है अभी वर्तमान में, उनका भी इस बार टिकट कटने वाला है, ऐसा संकेत मिल रहा है। अगली सूची जब आएगी उसमें देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार ये जो संभावित लिस्ट आज मैं आपको बता रहा हूँ, इनके नाम रहते हैं या नहीं रहते। अभी अगर बात की जाए तो यहाँ से आ, अभी Dharamjeet Singh जो कि छोड़कर आए थे, जेसीजी के विधायक थे, जोगी ज, जोगी जनता कांग्रेस को छोड़कर आए थे, उनको बीजेपी ने टिकट थमाया है। ये देखना दिलचस्प होगा कि यहाँ पर भी कांटे का मुकाबला Takhatpur में होने वाला है। और रायपुर उत्तर से, रायपुर उत्तर एक बहुत बड़ा यहाँ राजनीति होने वाला है, क्योंकि रायपुर उत्तर में ज़्यादातर सिंधी आबादी रहती है, मुस्लिम आबादी रहती है और साथ ही साथ उड़िया जो यहाँ पर निवास कर रहे हैं, उड़ीसा से आकर लोग रह रहे हैं, उनका यहाँ पे है। और बीजेपी ने इस बार यहाँ पर पुरंदर मिश्रा को टिकट दिया है। अभी कुछ समय पहले विवाद चल रहा था पुरंदर मिश्रा को टिकट दिए जाने को लेकर, लेकिन अब थोड़ा सा सुलटता दिख रहा है। हमने उनका इंटरव्यू भी किया है पुरंदर मिश्रा का, बहुत ही जल्द वो हमारे यूट्यूब चैनल पे आ जाएगा, उसको ज़रूर देखिएगा। Kuldeep Juneja यहाँ से वर्तमान में विधायक है, उनके भी कामकाज को लेकर सवाल उठ रहे हैं, लेकिन आ, मुझे समझ नहीं आ रहा है Kuldeep Juneja का इस बार क्यों टिकट आखिरकार काटा जा रहा है, क्योंकि काम तो करते थे और अच्छा खासा उन्होंने काम किया है, लेकिन देखना दिलचस्प होगा। Kuldeep Juneja का भी हमने इंटरव्यू किया है, नीचे पिन में आप जाकर ज़रूर देखिए उनका इंटरव्यू, बहुत अच्छा इंटरव्यू हमने किया है। अगला नाम है Jagdalpur से Rekh Chand Jain. आ, अभी जो पहली सूची तीस विधायकों की जारी हुई है, तीस प्रत्याशियों की, उसमें से Rekh Chand Jain का नाम नहीं है। बस्तर संभाग का ये इकलौता ऐसा सीट बच गया है जहां से Jagdalpur विधानसभा को छोड़ा गया और Rekh Chand Jain को यहां से टिकट काटा जाने काटे जाने की संभावना है। देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार यहाँ से कांग्रेस पार्टी किनको टिकट थमाती है। यह वही बात की जाए तो बीजेपी ने यहाँ पे किरण सिंहदेव को यहाँ पे टिकट दिया है। किरण सिंहदेव सुनने से ये मत सोचिएगा कि ये महिला है, पुरुष है, इनको यहाँ से टिकट मिला है। अगला सीट है Raigarh. Raigarh से इस बार OP Chowdhary को बीजेपी ने टिकट दिया है। आ, कलेक्टर की नौकरी छोड़कर 2018 में भाजपा में शामिल हुए थे। भाजपा ने उनको खरसिया से उतारा था, उमेश पटेल के आगे उनको हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन इस बार उनको एक सुरक्षित सीट में OP Chowdhary को भेजा है Raigarh से। देखना दिलचस्प होगा कि यहाँ मुकाबला क्या होता है। Prakash Nayak अभी यहाँ कांग्रेस पार्टी से विधायक है, उनका इस बार टिकट कटने वाला है, ऐसा संकेत मिल रहा है, क्योंकि OP Chowdhary बहुत ताकत से उभर कर सामने आए हैं, लगातार कैंपेन कर रहे थे 2018 के बाद से, जब से उनको हार का सामना करना पड़ा है, लेकिन अब इस बार मजबूत चेहरा तलाश रही है कांग्रेस पार्टी, इसीलिए यहाँ पर शायद Prakash Nayak का पत्ता इस बार कटने वाला है Raigarh Raigarh विधानसभा से। अगला है लैलूंगा। लैलूंगा चक्र च, लैलूंगा से Chakradhar Sidar हैं। कहा जा रहा है कि यहाँ पर भाजपा से भाजपा से बगावत करके जो अभी कांग्रेस पार्टी में आए हैं आदिवासी नेता नंद कुमार साय, उनको यहाँ से टिकट मिल सकता है, क्योंकि दावेदारी उन्होंने यहाँ से की है, तो हो सकता है इसके चक्कर में Chakradhar Sidar को अपना टिकट गंवाना पड़ रहा हो। ये देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार टिकट आने के बाद यहाँ क्या कुछ देखने को मिलता है। वहीं अगर बीजेपी की बात की जाए तो यहाँ पर सुनीता सुनीता सत्यानंद राठिया, इनको यहाँ से टिकट मिला है। 2013 में वो एक बार विधायक रह चुकी हैं। आ, इसको उनको फिर से एक बार टिकट दिया गया है। देखना दिलचस्प होगा कि यहाँ पर अगर नंद कुमार साय को टिकट मिलता है तो इन दोनों के बीच में किस तरह का मुकाबला रहता है। अगला है Palitanakhar. Palitanakhar से इस बार Mohit Kirkitta, इनको भी टिकट न दिए जाने की संभावना, इनका टिकट इस बार कटने वाला है क्योंकि इनके कामकाज को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा निराश थे, ठीक से इनका परफॉर्मेंस नहीं था, इसलिए इनका टिकट इस बार कटने वाला है, ऐसा संकेत मिल रहा है। रामदयाल उइके यहाँ से बीजेपी प्रत्याशी हैं। देखना दिलचस्प होगा कि जब यहाँ से कांग्रेस पार्टी प्रत्याशी घोषित करती है तो किस ढंग का मुकाबला यहाँ पे रहता है। दूसरा है कुनकुरी, जशपुर जिले का ये विधानसभा क्षेत्र है कुनकुरी। यहाँ से UD Minj अभी वर्तमान में विधायक है कांग्रेस पार्टी से। अब इनका भी टिकट काटे जाने की संभावना है क्योंकि देखिए सरगुजा संभाग में बहुत से ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर कांग्रेस में बगावत शुरू हो चुकी है, लोग नाराज़ हैं काफ़ी ज़्यादा अपने विधायकों से। इसके चक्कर में कांग्रेस पार्टी ज़्यादा रिस्क लेना नहीं चाहती, इसीलिए शायद हो सकता है कि इस बार UD Minj को यहाँ से टिकट ना मिले। अब अगर बात की जाए बीजेपी की तो यहाँ पर Vishnu Dev Sai, इनको यहाँ से उतारा गया है। ये पूर्व सांसद रहे हैं, 2014 में सांसद रहे हैं, इनको यहाँ से टिकट दिया गया है कुनकुरी से, कुनकुरी से। देखना दिलचस्प होगा कि यहाँ पर पूर्व सांसद और जो प्रत्याशी आते हैं कांग्रेस पार्टी से, उनके बीच का मुकाबला कैसा रहने वाला है। और अगला है सरायपाली से किस्मत नंद, किस्मत किस्मत लाल नंद, इनका भी इस बार टिकट कटने वाला है, ऐसा संकेत मिल रहा है। और Sarala Kosaria जिला पंचायत अध्यक्ष है भा, भाजपा की, उनको इस बार भाजपा ने टिकट दिया है। और देखना दिलचस्प होगा कि किस्मत लाल नंद को टिकट मिलता है या नहीं, क्योंकि संभावित लिस्ट में इनका नाम है कि इनका नाम इस बार यहाँ से कटने वाला है, किसी दूसरे नए चेहरे को यहाँ से टिकट दिए जाने की संभावनाएं, बातें चल रही है। अगला विधानसभा है गुंडरदेही, बालोद जिले में आता है गुंडरदेही। कुंवर सिंह निषाद यहाँ से हैं वर्तमान विधायक, इनका भी इस बार टिकट कटने वाला है। इनके भी कामकाज पर सवाल उठ रहे थे कि ये ठीक से काम नहीं कर रहे हैं, लोगों से मिलना जुलना इनका भी बहुत ही कम हो रहा था, आ, तो शायद इनके परफॉर्मेंस के कारण इनको इस बार टिकट न मिलने की संभावना है। और बीजेपी की बात की जाए तो यहाँ से 2008 में विधायक रहे वीरेंद्र सिंह को यहाँ से टिकट दिया है। देखना दिलचस्प होगा कि पूरे विधायक यहाँ पे जीत दर्ज कर पाते हैं नहीं कर पाते। तो ये तो रही संभावित विधायकों की सूची जिनका इस बार टिकट कटना लगभग लगभग तय माना जा रहा है, लेकिन जो दूसरी सूची जारी होगी उसके बाद देखना पड़ेगा कि आखिरकार किनको टिकट मिला है और किनको नहीं। बहरहाल इस खास कार्यक्रम में इतना ही, आगे भी हम अपडेट आपको देते रहेंगे चुनाव से संबंधित, प्रत्याशियों से संबंधित। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।